Hey guys, welcome back. Time कैसे निकल जाता है। अभी तो ये साल शुरू हुआ था और अब November में आ गए हम लोग। वैसे November मेरा फेवरेट मंथ है। सिर्फ November नहीं, November से लेके फेब्रुआरी मुझे बहुत पसंद है because winter मेरा फेवरेट है। और ये फोर मंथ ना मेरे लिए हर दिन फेस्टिवल के जैसा है। November से ही ना मुझे बहुत ही अच्छा फील होता है, लाइक एक कोजी वार्म और एक फेस्टिव मूड ऑन हो जाता है। और दिवाली में भी तो साफ़ सफाई ज़रूरी है ना, तो मैं अपने घर को भी थोड़ा साफ़ सफाई करूँगी। वैसे हर एक फेस्टिव में मैं पार्टिसिपेट करती हूँ कि बचपन से ही मेरी जो टीचर है उनके घर पे कोई भी जब पूजा होता था, कोई भी सेलिब्रेशन होता था, मैं हमेशा जाती थी क्योंकि वो फैमिली के तरह थी। मेरी अम्मी अब्बू उनको छोटी बहन मानती थी और हम दोनों फैमिली एक जैसे थे। तो मुझे आदत है बचपन से ही हर एक फेस्टिव में पार्टिसिपेट करना, लोगों के साथ बातें करना, प्यार मोहब्बत से रहना एंड पॉजिटिव रहना। कभी मेरी अम्मी ने ये नहीं बोला कि ये मत जाओ वो मत जाओ। ईद के टाइम पे हमारे घर में मेरी टीचर की पूरी फैमिली आती थी, फिर दिवाली के टाइम पे हम लोग भी जाते थे और बहुत इंजॉय करते थे। मेरा बेडरूम का जो कलर है ना बहुत ही बेकार है, बहुत ही डल लगता है एंड जब कैमरे में शूट करते हैं तो और ज़्यादा डल लगता है। तो मैंने कुछ स्टिकर, जो वॉल स्टिकर है, मीशो से ऑर्डर दिया था, थोड़ा बहुत लगा के देखती हूँ कि कैसा लगता है, तो थोड़ा सा डेकोर भी हो जाएगा और अच्छा भी लगेगा। खुद को सपनों को जीना, अपने ऊपर सेल्फ डिपेंड होके हर एक चीज़ करना, ये मेरा सपना था। और जब ये लाइफ में अभी जी रही हूँ जो मैं चाहती थी, बहुत ज़्यादा स्ट्रगल किया है, बहुत रोई हूँ और सिर्फ अल्लाह से दुआ मांगती थी और अल्लाह से ही अपनी सारी मुसीबतें SHARE करती थी। और आज अल्लाह ने मुझे हर एक मुसीबत से निकाला है। अपने लाइफ में किसी इंसान से उम्मीद मत करो, सिर्फ अपने खुदा पे यकीन करो, उनसे मांगो, उनसे हर एक चीज़ SHARE करो। लाइफ में सब्र करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। मेरा टॉम बाबू का न्यू नेकलेस देख रहे हो, पता नहीं रिबन कहाँ से मिला उसको, साफ सफाई करते वक्त कहीं से मिला होगा और अभी गोल गोल घूम रहा है। एक सिस्टर ने मुझे पूछा था कि आपने काम से लेके हर एक चीज़ कैसे किया, तो जब क्लास सिक्स में थी ना मैं, तब मैं बड़ी हो गई थी और तभी मेरा बचपन ख़त्म हो गया था, क्योंकि क्लास सिक्स में मेरी अम्मी प्रेग्नेंट थी, मेरा भाई होने वाला था और मेरा भाई इक्कीस दिन के बाद इंतकाल हो गया था। और कुछ नहीं यार, इस बारे में नहीं बात कर सकती। एनीवेज, मेरा स्टोरी थोड़ा सा सैड है, I mean मैं नहीं बोल पाऊँगी, बट लाइफ में ग्रोथ बहुत ज़रूरी है, आपके काम पे भी और आपके लाइफ के हर एक चीज़ में होनी चाहिए। अगर आप ऐसा नहीं कर रहे हो तो आप अपने ईयर्स, अपने मंथ को डिस्ट्रॉय कर रहे हो। हम लड़कियों का लाइफ बहुत स्ट्रगल होता है, शादी से पहले भी, शादी के बाद भी, और बहुत टाइम भी कम होता है। शादी से पहले वो सारी चीज़ें आप कर पाते हो जो आप करना चाहते हो, एंड अभी आप अगर अपना टाइम वेस्ट करोगे तो कैसे आप अपने ऊपर सेल्फ डिपेंड होंगे, कैसे अपने सपनों को पूरा करोगे। शादी के बाद अपना काम पे फोकस करना या फिर अपने गोल्स को अचीव करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। कभी-कभी सपोर्ट करने वाला फैमिली हो फिर भी आप कर लेते हो, पर बेबीज़, फैमिली, इन लॉज, रिस्पॉन्सिबिलिटी, कहीं ना कहीं आप चीज़ों को इग्नोर करने लगते हो बिकॉज आपके ऊपर ऑलरेडी और रिस्पॉन्सिबिलिटी आ जाता है। इसलिए जो वक्त अभी है आपके पास, शादी से पहले का जो वक्त है उसको अपने काम पे लगाओ, ना कि टाइम पास करो कुछ भी देख के। आप अपने काम पे फोकस करो, अपने ऊपर फोकस करो, अपना सेल्फ केयर करो, अपने आप को ग्रूम करो, अपने आप को हर एक एंगल से परफेक्ट रखो। देखो, कोई भी इंसान परफेक्ट वैसे नहीं होता है, कुछ ना कुछ हमें कमियां होता है, वो नॉर्मल बात है, हम लोग ह्यूमन है ना, वो नॉर्मल चीज़ है। बट कैसे भी करके हो अपने आप को प्रेजेंटेबल रखना हर एक चीज़ से, अपने पैशन को फॉलो करना, अपना मेंटल हेल्थ का टेक केयर करना, अपने आप का टेक केयर करना, एंड सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट सेल्फ डिपेंड होके जीना खुद के बलबूते पे। जब आप सो के उठ रहे हो उसके बाद 12 घंटा 10 घंटा आपके पास है, तो आपको पता होना चाहिए कि आपको क्या करना है, ये नहीं कि चलो कल क्या होगा देख लेंगे। एंड पूरा दिन बेड पे पड़ के या फिर सोफा का कॉर्नर पकड़ के रील स्क्रॉल करना, दूसरों का लाइफ देखना, दूसरा आगे बढ़ रहा है, ये सारे चीज़ सोच सोच के डिप्रेशन, एंजाइटी एंड सबसे बड़ी बात है अपने आप को किसी और के साथ कंपेयर करने लगते हैं, बिकॉज खाली टाइम पे यही सारी चीज़ें तो होती है। अपने शेड्यूल को सेट करके अपने गोल्स के तरफ फोकस करो। और मेरे रूम का मेकओवर कैसा लग रहा है ज़रा ये भी तो कमेंट करके बताओ, अच्छा लग रहा है ना? और मैंने सोचा कि चलो दिवाली है, November है, तो थोड़ा सा लाइट भी अच्छे से लगा लेती हूँ। और मैंने ना 2-3 लाइट भी मंगवाया था अमेज़न से, सारे के सारे मुझे धोखा दे दिया है ऑनलाइन, इसलिए इलेक्ट्रिक का चीज़ लेने में मुझे डर लगता है। तो ये एक ही लाइट है जो अच्छा अभी चल रहा है। और ये देखो कितना ज़्यादा खुशी मुझे उस टाइम फील हो रही थी क्योंकि बहुत अच्छा लग रहा था।
ये वीडियो जब मेरी अम्मी देखेगी ना तो बहुत खुश होगी। और दूसरा रूम का मैंने कितना कबाड़ा करके रखा है एंड बहुत ज़्यादा मेसी है क्योंकि थोड़ा बहुत सूट था इसलिए ऐसा हो गया है। इस रूम का ना थोड़ा सा मेकओवर भी आज मैं करने वाली हूँ। और मेरे पास ना बहुत सारा न्यू स्किन केयर प्रोडक्ट मैंने ऑर्डर दिया है क्योंकि अभी साल का लास्ट है तो बहुत सारा न्यू न्यू प्रोडक्ट मैं ट्राई करने वाली हूँ। जब तक मैं प्रोडक्ट ट्राई नहीं करूँगी तब तक मैं आप लोगों को कैसे रिकमेंड करूँगी। तो पहले तो मैं इतना नहीं करती थी स्किन केयर का प्रोडक्ट में खर्चा, बट अभी तो मुझे करना पड़ेगा बिकॉज़ मैं एक ब्यूटी ब्लॉगर हूँ। तो मैं प्रोडक्ट ट्राई करूँगी, सेल्फ टेस्ट होगा तब जाके मुझे कॉन्फिडेंट आएगा और मैं वही सारी चीज़ें मैं आप लोगों के साथ भी SHARE कर पाऊँगी। एंड ये जो लीटर है ना मेरा बाबू का, ये लीटर में जब जब मैं साफ़ करती हूँ इतना ज़्यादा इसमें खुशबू आता है क्योंकि लैवेंडर फ्लेवर का है ये। और ये जो दाना देख रहे हो ना जो कलरफुल है पूरा लैवेंडर है। और जो बाबू साहब है वो आया है देखने के लिए कि मम्मा ने मेरा लीटर साफ़ किया है कि नहीं किया है। ये लड़का इतना ज़्यादा एटीट्यूड दिखाता है और अपना ही मूड में रहता है। डे में तो उसको टच भी करूँगी तो भाग जाएगा, पर नाइट में आता है मुझे प्यार करने के लिए माओ माओ करके। लोग बोलते हैं कि कैट बात नहीं सुनता है, पर मेरा कैट बात भी सुनता है, रिएक्ट भी करता है और अपना नाम सुन के दौड़ दौड़ के आता भी है। सबसे बड़ी बात क्या है पता है, टीच करना। जैसे बच्चों को टीच करोगे तो सीखेगा, वैसे ही कैट एंड डॉग के साथ आप टीच करोगे तो सब कुछ समझता है, सिर्फ हमको पेशेंटली सिखाना पड़ता है। और यहाँ पे वो सुसु पॉटी करता है और जो गोल बन जाता है लड्डू जैसा वो फेंक दो तो फ्रेश भी रहता है और इन्फेक्शन भी नहीं होता है। जो लोगों के पास कैट है उनको तो पता ही होगा। धनतेरस में शॉपिंग करना कुछ सालों से मैंने शुरू किया है। वैसे तो साल भर में जब भी मेरा सेविंग हो जाता है मैं गोल्ड्स ले लेती हूँ, पर धनतेरस के टाइम पे मैं स्पेशली आ रही हूँ कुछ सालों से और मुझे चाहे चाहिए था वो है सेकंड फ्लोर में, तो मैं जा रही हूँ अभी सेकंड फ्लोर में। और यहाँ के जो दीदी है मुझसे बहुत अच्छे से जान पहचान हो गई है क्योंकि तीन चार साल से जो मुझे देख रही है और मैं उनकी कस्टमर हूँ। तो मैं आई हूँ सेकंड फ्लोर में तनिष्क का डायमंड देखने। आज मैं ले रही हूँ फर्स्ट टाइम अपने लिए डायमंड। मैंने सोचा गोल्ड में तो मैं इन्वेस्ट करती हूँ, क्यों ना एक डायमंड में भी इन्वेस्ट किया जाए। तो फर्स्ट टाइम मैं ले रही हूँ अपने लिए फिंगर रिंग डायमंड्स का, तो वही सारे चीज़ मैं देख रही हूँ। मुझे वाइट गोल्ड में जो डायमंड दिखाया पहले वो मुझे उतना पसंद नहीं आया क्योंकि मुझे वाइट गोल्ड उतना पसंद नहीं आता है, मुझे पर्सनली उतना ख़ास नहीं लगता है। तो मैं यहाँ पे योलो गोल्ड में देखने आई हूँ डायमंड का फिंगर रिंग। तो यहाँ पे बहुत सारा चीज़ मुझे दिखाया गया, पसंद कुछ आया, मैंने कुछ शॉर्ट लिस्ट किया है, पर उनमें से एक मैंने जो शॉर्ट लिस्ट किया है वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगा, तो मैंने यही फाइनल कर दिया। और जो दीदी थी उन्होंने मुझे बोला कि समरीन अभी तुम ये ले लो और मैं अभी तीन चार और भी चीज़ें पिक करने वाली हूँ। एक्चुअली उसका ना एक कार्ड होता है, उसका क्या प्रोसेस है मैं आप लोगों को बाद में कभी समझा के बताऊंगी, क्योंकि मैं यहाँ पे भी हर मंथ पैसा इन्वेस्ट करती हूँ, तो वो क्या प्रोसेस होता है पैसा इन्वेस्ट करने का वो मैं आप लोगों को बताऊंगी, कभी बता दूंगी, ताकि आप लोगों को भी हेल्प हो जाए एंड समझ में आए कि गोल्ड का इन्वेस्टमेंट कैसे किया जाता है। मेरे सपनों को पूरा करने के लिए मैंने बहुत मेहनत किया है। सोती तब मैं थी जब मैं बेहोशी के हालत में पहुंच जाती थी, और आपको पता है दस रुपया खर्चा करने के लिए भी दस बार सोचना पड़ता था, इतना कट टू कट पैसा होता था। और अब जब मैं सारी चीज़ों को ले पाती हूँ बिना सोचे, बस ग्रेटिट्यूड है, अल्लाह का शुक्र है, बस बहुत मेहनत किया है तभी जाके आज ये दिन आया है। पेमेंट कर दिया है, बिल बन चुका है, घर चलते हैं।
The next day.
आज सुबह का शुरुआत पटाखा से हुआ है, क्योंकि आज दिवाली है और नीचे मेरा बिल्डिंग में बहुत छोटे-छोटे से बच्चे हैं, वो लोग इतना ज़्यादा एक्साइटेड है कि अभी से पटाखा फोड़ रहा है, तो पता नहीं शाम को क्या होगा। वैसे देखा जाए तो आज शाम में तो बहुत मस्ती होने वाली है, क्योंकि मेरा जो फ्लोर है, फर्स्ट फ्लोर में मैं रहती हूँ, तो सामने जो मेरा नेबर है उस आंटी ने भी मुझे इनवाइट किया है। उनके घर में पूजा होता है, भोग लगता है और बहुत सारी चीज़ें होती है। तो मुझे बोला है कि बाबू तुम दोपहर में भी आना, रात में भी आना। तो पॉसिबल तो नहीं है दोपहर में जाना, रात में थोड़ा सा मैं देख के आ जाऊंगी। ये जो मिरर है ना बहुत ज़्यादा हैवी है, तो इधर उधर जब मूव करते हैं ना तो बहुत प्रॉब्लम होता है, तो थोड़ा सा डिसबैलेंस हो गया था और मैं ना डर गई थी कि टूट ना जाए। वैसे ही मिरर लेने के बाद मैं कितना पछता रही हूँ, क्योंकि जहाँ पे भी शिफ्टिंग करती हूँ या फिर कुछ भी इधर उधर करना होता है तब मुझे बहुत मसला होता है। विंटर के टाइम पे ना नीचे बैठने में प्रॉब्लम होता है, क्योंकि फ्लोर इतना ठंडा रहता है, तो इस रूम पे मैं पूरा मैट बिछा दूँगी ताकि बैठने में प्रॉब्लम ना हो। और मैं छोटू सा एक मिरर भी ऑर्डर दिया था मीशो से, ताकि सामने मैं मिरर को यहाँ पे सेट कर सकूँ, क्योंकि यहाँ पे बैठ के मेकअप करना है फिर स्किन केयर करना थोड़ा सा इजी हो जाएगा, क्योंकि बार-बार मुझे उठ उठ के बड़ा मिरर के पास जाना पड़ता है।
हर रोज़ ना मेरे लिए बहुत ज़्यादा चैलेंजिंग होता है, कभी अच्छा दिन, कभी बुरा दिन, कभी अच्छा मूड, कभी बुरा मूड। और साथ ही साथ में ये सारे चीज़ को इग्नोर करके अपने काम पे फोकस करना। मैं ना लाइफ में मेंटली स्ट्रांग रहना सीखा है। एक ही चीज़ दिमाग में मैं रखती हूँ, थोड़ा सा सुनने में सेल्फिश लगे, वो यही कि हर बात हम लोग ना ये सोचते हैं कि कुछ भी हो माँ बाप तो है, माँ बाप तो है। ये चीज़ पहले सोचना बंद करना पड़ेगा। सिर्फ ये सोचो कि तुम्हारे लिए सिर्फ तुम हो, माँ बाप हमारे लाइफ में पूरा टाइम नहीं रहेगा ना हम माँ बाप के लाइफ में रहेंगे। तो हमेशा ये सोचना कि कोई है, कोई है, कोई नहीं है। जिस दिन ये सोचोगे कि मैं हूँ और कोई नहीं है, उस दिन आपकी तरक्की कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि मेंटली आप सबसे ज़्यादा स्ट्रांग रहोगे। और मेरा कारपेट कैसा लग रहा है थोड़ा ये भी बता दो, कितना प्यारा लग रहा है ना। मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हो गई हूँ। अब मैं यहीं पे सोऊंगी, यहीं पे एडिटिंग करूँगी, यहीं पे सब कुछ करूँगी। और मैं ना ये छोटू सा जो टूल है इसको ना मैंने ब्लैक स्टिकर, मतलब जो पेपर आता है वॉलपेपर से, उसको मैंने लगाया था ताकि थोड़ा सा अलग लुक आए। और अब मैं बोर हो गई हूँ तो यहाँ पे मैं वाइट स्टिकर लगा रही हूँ ताकि थोड़ा सा अच्छा लगे, क्योंकि ये ब्लैक वाला काफ़ी टाइम हो गया, शायद सिक्स सेवन मंथ हो गया होगा, तो इसको चेंज कर लेते हो तो ऐसा लगता है न्यू है दूसरा है, ऐसा मुझे फील होता है। बट ये कितना अच्छा लग रहा है ना, इसका ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, जस्ट पंद्रह से बीस मिनट लगता है। और कैसा लग रहा है आप लोग मुझे बताना। काम करते करते थोड़ा सा भूख लग गया था तो मिनी ब्रेक लिया, तो यहाँ पे मैं सीताफल खा रही हूँ और कोकोनट वाटर पी रही हूँ। और हाँ गाइज, आप लोगों से मैंने पूछा था होम वर्कआउट के लिए, ताकि आप लोग जिम नहीं जा पाओ तो घर पे ही कैसे वर्कआउट कर सको, पर डंबल के साथ। तो November आ चुका है, पाँच तारीख के बाद मुझे सैलरी मिलेगा, उसके बाद मैं डंबल ले लूँगी, फिर मैं वीडियो जल्दी आप लोगों के साथ SHARE करूँगी। सो गाइज, घर को चमकाने के बाद मैंने खुद को भी चमका दिया है और ये रहा मेरा दिवाली आउटफिट। कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। हैप्पी दिवाली गाइस, आप लोग खुश रहो, अल्लाह पाक आप लोगों को और कामयाबी दे, तरक्की दे, लंबी हयात दे, अच्छी सेहत दे और अच्छे अच्छे घर पे शादी भी करवा दे। और हाँ, मेरे लिए भी दुआ करना। आई होप आप लोगों ने दिवाली में बहुत इंजॉय किया।
दिवाली का ना एक सॉन्ग मुझे बहुत पसंद है, मेरे तुम्हारे सबके लिए हैप्पी दिवाली। चाहे आप कोई भी धर्म से क्यों ना हो, एक दूसरे को फेस्टिव में पार्टिसिपेट करना, सेलिब्रेट करना और खुशियाँ बांटना, पॉजिटिव रहना। लाइफ बहुत छोटी है तो जितना हो सके खुशियाँ बांटो, पॉजिटिव रहो और खुश रहो। एंड सबसे अच्छा बेस्ट जो सेल्फ केयर है वो है positivity and happiness, inner happiness. So guys, मैंने इस रूम का भी डेकोरेशन कंप्लीट कर लिया है। कैसा लग रहा है मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। आप लोगों को तो पता है ना, आप लोगों का फीडबैक मेरे लिए कितना मैटर करता है। ऑफिस से आने के बाद चाय तो अब से मैं यहीं पे पीऊँगी। बहुत ही प्रिटी और वार्म और कोजी फील हो रहा है। कौन कहता है कि अकेला खुश नहीं रहा जाता है, मुझे ही देख लो, मैं तो भाई अकेला बहुत खुश रहती हूँ। और सच बोलूँ तो बिना एनी हेडेक मैं बहुत सुकून से रहती हूँ। आज ना एक दिल की बात SHARE करती हूँ। थ्री फोर मंथ्स है ना आप लोगों से एक अलग रिश्ता जुड़ गया है, यूट्यूब से अलग रिश्ता जुड़ गया है। क्योंकि ये जो कमेंट आता है ना, आप लोग जो मुझे दी बोलते हो, कोई समरीन बोलते हो, कोई आप ही बोलते हो, एक रिश्ते के लिए मैं तरसती थी कि मेरा सच्चा कोई दोस्त मिल जाए, कोई ऐसे मिले जो मुझे आप ही बोले बड़ी बहन, क्योंकि मेरी कोई बहन नहीं है। तो यहाँ पे तो इतनी सारी बहनें मिल गई, इतने सारे दोस्त मिल गए, आप लोग मुझे अपना बना लिया है। थैंक यू सो मच, आप लोगों को बहुत सारा प्यार। सो गाइस, धनतेरस में जो मैंने लिया था डायमंड फिंगर रिंग, आप लोगों को ये डिज़ाइन कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। और मैंने नोज़ पिन भी लिया है, पर नोज़ पिन अभी नहीं पहन सकती, नोज़ में कुछ पहनती नहीं हूँ तो बंद हो गया है, तो फिर से पियर्सिंग कराना पड़ेगा। पर मेरा जो फिंगर रिंग है कैसा लगा आप लोगों को मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। मेरा खुद से लिया हुआ first diamond ring and nose pin, मैं बहुत खुश हूँ अल्हम्दुलिल्लाह।
दिवाली में कितने अच्छे से सब जगह पे डेकोर किया हुआ है, लाइट ही लाइट है, पटाखा फूट रहा है, बहुत ही अच्छा और हैप्पी हैप्पी वाइब आ रहा है। दिवाली के डिनर के लिए रेस्टोरेंट आ चुकी हूँ मैं अपने बेस्ट फ्रेंड के साथ। पूरा दुनिया में मेरा एक ही लौता बेस्ट फ्रेंड है, मेरा तो फेवरेट है ही, पर मेरे अम्मी अब्बू का सबसे ज़्यादा फेवरेट है। और मैं यहाँ पे मेनू में देख रही हूँ कि क्या खाने में है, तो खाने में तो बहुत कुछ है। तो फिर हम लोगों ने ऑर्डर दे दिया और अब मैं बहुत सारा बातें किसी की सुन रही हूँ। मैं एक बहुत ही अच्छा लिसनर हूँ। आप मुझे जितना भी बात बोलोगे ना, मैं बहुत अच्छे से सुनूंगी, और जब आप बात करोगे मैं एक बार भी टोकूंगी नहीं, क्योंकि मुझे सामने वाले के बात सुनने में बहुत अच्छा लगता है कि हाँ भाई तुम अपना दिल का सारे भड़ास निकाल दो, बोल दो, क्योंकि I know कि दिल में अगर बात रह जाता है तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देता है। तो मैं सुनती भी हूँ, उसके बाद मैं अपना ज्ञान भी देती हूँ। लाइफ में एक ऐसा पर्सन होना चाहिए जिसके सामने कुछ हाइड करने की ज़रूरत नहीं है, आप फ्री रह सको, जैसे आप हो वैसे ही आप रहो। डिनर तो बहुत ज़्यादा यम्मी था, मेरा बत्ती सी देख के तो समझ में आ ही रहा होगा। बोलते हैं ना गुड फूड गुड मूड, तो इस गुड मूड के साथ मैं वीडियो को एंड करती हूँ। I hope आप लोगों ने ब्लॉग एंजॉय किया होगा एंड ब्लॉग अच्छा लगा है तो ब्लॉग को लाइक SHARE सब्सक्राइब करना। फिर मैं आप लोगों से मिलूंगी मेरा नेक्स्ट ब्लॉग में। बाय।